दोस्तों, क्या आपको पता है कि दुनिया का सबसे लंबा घोड़ा कौन सा है? घोड़े की कौन सी प्रजाति सबसे ज़्यादा महँगी होती है? क्या कभी आपने सुना है कि घोड़े की एक ऐसी नस्ल भी है जिसके बाल घुंघराले होते हैं? वेल तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे घोड़ों से मिलवाने जा रहे हैं जिनके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं एप्पलूसा हॉर्स के बारे में। दोस्तों, ये घोड़े अमेरिका की एक नस्ल होते हैं जो अपने शरीर पे मौजूद कलर स्पॉट से जाने जाते हैं। ये घोड़ों की पुरानी नस्ल है जो की प्राचीन किताबों में भी देखने को मिलती है। इनके ऊपर मौजूद स्पॉट किसी तेंदुए के जैसे होते हैं। इस नस्ल के कुछ ऐसे घोड़े होते हैं जिनके पूरे शरीर पे स्पॉट होते हैं। तो कुछ घोड़े ऐसे भी होते हैं जिनमें स्पॉट की संख्या कम होती है। ज़्यादातर इन्हें वो लोग पालना पसंद करते हैं जिन्हें कलर और टेक्सचर पसंद होता है। ये सिर्फ़ ब्लैक और व्हाइट कलर के ही नहीं होते, बल्कि व्हाइट और ब्राउन कलर के भी होते हैं। ये दोनों ही रंग इन घोड़ों पे काफ़ी अच्छा लगता है। दूसरे नंबर पे आता है Gypsy Vanner. दोस्तों, इस घोड़े को देखते ही आपके चेहरे पे हल्की सी स्माइल ज़रूर आई होगी, क्योंकि ये घोड़े हैं ही इतने खूबसूरत। घोड़ों की सैकड़ों प्रजातियों में से ये प्रजाति बिल्कुल अलग है। इन्हें अलग बनाता है इनके शरीर पे मौजूद बाल, जो कि काफ़ी घने और लंबे हैं। जब भी ये घोड़े दौड़ते हैं तो इनके ये बाल हवा में लहराते हैं, जिसके बाद किसी को भी इनके ऊपर से अपनी नज़र हटाना लगभग नामुमकिन हो जाता है। वैसे तो इनका साइज़ आम घोड़ों के मुकाबले थोड़ा कम होता है, लेकिन इनकी पीठ किसी को भी बैठाने के लिए परफेक्ट होती है। इनके पूंछ के बाल इतने बड़े होते हैं कि इनके ये बाल आसानी से ज़मीन को छू सकते हैं। घोड़े की इस नस्ल का इस्तेमाल घोड़े गाड़ी के लिए भी किया जाता है और कुछ लोग इनका इस्तेमाल घोड़सवारी के लिए भी करते हैं। तीसरे नंबर पे आता है बास्कर कर्ली हॉर्स। दोस्तों, आमतौर पे घोड़े ऐसे होते हैं, इनके बाल बिल्कुल चिकने और सॉफ्ट होते हैं, लेकिन जरा मिलिए इस घोड़े से। दिखने में ये घोड़े किसी भेड़ के जैसे दिखते हैं। इनके इसी खासियत की वजह से बच्चे इन्हें बहुत पसंद करते हैं। इन घोड़ों के साइज़ और कलर अलग अलग होते हैं। ज़्यादातर इनका रंग व्हाइट, ग्रे या फिर रेड होता है। घोड़े की इस नस्ल को ट्रेंड करना बेहद आसान होता है, क्योंकि ये लोगों के साथ बहुत ही फ्रेंडली होते हैं। चौथे नंबर पे आता है मस्टैंग हॉर्स। आपको बता दें कि घोड़े की ये नस्ल एक जंगली नस्ल है। यही वजह है कि इस तरह के घोड़े बेहद ताकतवर होते हैं। ये अपने ताकत और खूबसूरती की वजह से जाने जाते हैं। घोड़े की ये प्रजाति अमेरिका में बहुत ज़्यादा पाई जाती है, इसीलिए इन घोड़ों को अमेरिकी जंगली घोड़ा कहा जाता है। घोड़े की इस प्रजाति को ट्रेन करना बहुत मुश्किल होता है। आपको बता दें कि इन घोड़ों को पब्लिक प्लेस पे तभी लाया जाता है जब ये ट्रेंड होते हैं। पाँचवें नंबर पे आता है Belgian draft. इन घोड़ों को देखते ही आपको पता चल जाएगा कि ये घोड़े कितने शक्तिशाली हैं। अपने इसी ताकत की वजह से ये भारी से भारी सामान को भी खींच सकते हैं। शायद आपको पता नहीं होगा कि इन घोड़ों का इस्तेमाल करके खेती भी की जाती है। घोड़ों की ये नस्ल बेल्जियम की सबसे मशहूर नस्ल है। देखने में ये घोड़े बहुत ही अट्रैक्टिव लगते हैं। इन घोड़ों की लंबाई छह फुट तक होती है। भले ही देखने में आपको ये खतरनाक दिखते हों, पर आपको बता दें कि ये खतरनाक नहीं होते, बल्कि इंसानों के लिए बहुत ही फ्रेंडली होते हैं और इंसानों के साथ घुल मिलकर रहना पसंद करते हैं। छठे नंबर पे आता है Miniature horse. दोस्तों, जैसे कि इनके नाम से ही पता चलता है कि ये घोड़ों की दुनिया की सबसे छोटी नस्ल है। पहली नज़र में देखते ही ये घोड़े कम और गधे ज़्यादा लगते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है।
बल्कि ये घोड़े की एक खास नस्ल है, जो कि काफ़ी छोटी और क्यूट होती है। साइज़ में छोटे होने की वजह से कई लोग इन्हें अपने घर में पालते हैं। ये घोड़े इतने फ्रेंडली होते हैं कि बच्चों को भी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। सोलहवीं शताब्दी में घोड़े की इस नस्ल की शुरुआत हुई थी, जिसके बाद काफ़ी जल्दी ये लोगों में पॉपुलर हो गया। उन्नीसवीं शताब्दी आते आते लोगों ने इन्हें पालतू जानवर के जैसे पालना शुरू कर दिया। अगर इन घोड़ों की लंबाई की बात करें तो इनकी लंबाई 33 इंच तक होती है। इसीलिए इन्हें दुनिया का सबसे छोटा घोड़ा माना जाता है। Guinness book of world record के मुताबिक भी घोड़ों की सबसे छोटी प्रजाति यही होती है। सातवें नंबर पे आता है द गोल्डन अकाल टेके। ये घोड़ों की एक ऐसी नस्ल है जिसके बारे में आपने आज से पहले कभी नहीं सुना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये अपने नाम के मुताबिक ही गोल्डन रंग का होता है। जब ये घोड़े धूप में निकलते हैं तो इनका शरीर चमकने लगता है, जो कि देखने में ऐसा लगता है कि किसी ने इन पर गोल्डन रंग का पेंट कर दिया हो। न केवल खूबसूरती बल्कि इनकी एक खास बात यह भी है कि ये आम घोड़ों के मुकाबले बहुत तेज दौड़ते हैं। अगर रेसिंग की बात किया जाए तो इनका इस्तेमाल नेशनल लेवल तक किया जाता है, लेकिन इन घोड़ों की एक खासियत ये भी है कि ये बहुत ज़्यादा जिद्दी होते हैं, इसीलिए इन्हें काबू करना इतना भी आसान नहीं होता है। आपको बताते चले कि इस घोड़े को परफेक्ट घोड़ा कहा जाता है, क्योंकि एक तरफ़ ये खूबसूरत होता है और दूसरी तरफ़ ये बहुत तेज दौड़ता है। आठवें नंबर पे आता है Arabian horse. दोस्तों, ये अरब की एक खास नस्ल है। इनका वज़न 500 किलोग्राम तक होता है, पर इन्हें देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि इनका वज़न इतना ज़्यादा होगा। ये घोड़े बहुत ही ज़्यादा फुर्तीले होते हैं और दौड़ने के मामले में अच्छे अच्छे घोड़ों को पीछे छोड़ देते हैं। आम घोड़ों के मुकाबले इनके पैर भी लंबे होते हैं, जो कि इन्हें तेज दौड़ने में मदद करते हैं। अगर बात की जाए इन घोड़ों के स्टेमिना की तो इनकी स्टेमिना भी बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ये बिना थके काफ़ी दूर तक और देर तक दौड़ सकते हैं। इनकी इसी खासियत की वजह से इन्हें अरब का पावरफुल घोड़ा भी माना जाता है। देखने में भले ही लगे कि ये घोड़े बहुत शांत हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी शांत नहीं होते हैं। इनको ट्रेंड करना बहुत ही मुश्किल होता है। नवे नंबर पे आता है Marwari horse. जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता है कि ये घोड़ा जोधपुर से बिलोंग करता होगा। घोड़े की ये प्रजाति अपने शाही अंदाज के लिए जानी जाती है। ये देखने में इतना खूबसूरत लगता है कि इनका इस्तेमाल शोज़ में किया जाता है। इससे पहले घोड़े की इस प्रजाति का इस्तेमाल जंगों में भी किया जाता था। अब ये घोड़ा लोग शादियों में इस्तेमाल करते हैं। इन घोड़ों को शादियों के लिए अच्छे से सजाया जाता है, जिसके बाद दिखने में ये घोड़े और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखने लगते हैं। साइज़ में भी ये काफ़ी लंबे चौड़े होते हैं, इसीलिए लोग इन्हें पालना और इनकी घोड़सवारी करना पसंद करते हैं।